नमस्कार प्रकर गुंज नियूज डैस पर आप सभी का स्वागत है रुक करते हैं खबरों की ओर गड़तंत्र दिवस के मौके पर दिल्ली में ट्रैक्टर रैली में हिंसा को लेकर दिल्ली पुलिस हरकत में आ गई है दिल्ली पुलिस ने संयुक किसान मोर्चा के नेता योगिंदर यादव गुर्णाम चड़ुनी और राकेश टिकेत समेत कई किसान नेताओं के खिलाफ एफ़ायार दर्ज कर ली है बता दे कि इस दोरान एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें योगिंदर यादव गुर्णाम चड़ुनी पर किसानों को भड़काने का आरोप लगा है इसके अलावा दिल्ली पुलिस ने किसान ट्रेक्टर रैली के दोरान हुई हिंसा के संबन्द में 200 लोगों को हिरासत में ले लिया है जल्द ही उन्हें गिरफ़तार किया जाएगा अब तक 22 FIR दर्च की गई है दिल्ली पुलिस ने कहा है कि हिंसा को लेकर IPC की धारा 395 डकैत 397 लूट या डकैत मारने या चोट पहुचाने की कोशिश 120 भी आप राधिक साजिश की सजा और अन्य धाराओ के तहट FIR दर्च की है क्राइम ब्रांच द्वारा जाज की जाएगी धन्यवाद समचार के बारे में आप अपनी राइक कमेट बॉक्स पे जरूर दे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले और अधिक तादर रिन खबरों के ले जुड़े रहे प्रकर गोज रियूस डैस के साथ